लकिन नहीं साथ मीडिया वाले मौलाना जर्जीस के पीछे पढ़ जाएंगे ऐसे कपड़े पहनने वालों के पीछे नहीं पढ़ेंगे वो लड़की से पूछो कि ये कपड़े क्यों पहने हो, क्या कहेगी? फैशन है, सोच देखिए क्या कहेगी? फैशन है आप से पूछो, आपकी बेटी ये कपड़े पहन के जा रही है, जीस, टीशर्ट क्या कहेंगे? फैशन है क्या करूं मौलाना, आजकल कोई नहीं मानता, फैशन है हमारी सोच क्या है? फैशन चलो, लेकिन नभी ने क्या कहा है इसको? हमारी और आपकी सोच सब्वेकार है शरीयत क्या कहती है? चलो, अब बता देते हैं शरीयत क्या कहती है? सोच को शरीयत के मुतादिक बदलना पुड़ेगा माँ कीजिए, बहुती छमा मांते हुए मौज़त के साथ कह देता हूँ शरीयत को नहीं बदला जा सकता हुआ हमें आपने आपको बदलना होगा शरीयत नहीं बदली जाई कुछ सालों पहले एक यूणिवर्सिटी में मेरा पैप प्रोग्राम चल रहा था प्रोग्राम जामिय मिलिया में दिल्ली में तो वहां लड़के लड़के एक साथ बैठे हुए थे तो मैंने मना तो नहीं कर पाओगा आज कल फ्रेशन ऐसा है तो मैंने ये कहा कि ऐसा करो कि लड़के एक तरफ हो जाएं लड़कियां एक साथ ना बैठे बारहल वो हमारी बात माल ली गई और अलग-अलग हो गए लेकिन परदा नहीं था हमने अपनी बात कह दी तो एक साथ लेकिन वहाँ जो फंक्शन था अरली फंक्शन उसमें एक लड़की ने आकर स्पीश थी वो अल्ला बहतर जाने कौन थी खेर मुसल्मान तो नहीं थी लेकिन वो थी बड़े गरम हॉट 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 रूरी वादी सोच हैं ऐसी सोच हैं लड़के और लड़कियों को एक साथ बिठाने पैसा होता है जमाना बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है पहले चार महीने में आदमी साओधी आरब पहुंचता था घोडे और उट पे बैटके पानी के जहांस पे सफर करता हुआ तो बीस दिन में जाता था आज चार घंटे में तो हो जाता है तरक्की कर दोर है जमाना बहुत तेजी के साथ तरक्की कर रहा है इसलाम फिर उसने का कि धर्म भी पुराने हो जाते हैं हिंदू धर्म इतना पुराना इसाई धर्म इतना पुराना इसलाम धर्म चौदा सुसाल पुराना इसलाम अंदाजा नहीं लगा पाए उसने सब धर्मों का नाम लिया तो हम यहीं समझ भाएगी वो कौन है तो उसने सब धर्मों का नाम लिया तो इस्लाम को भी हर धर्म को भी अफ़ मौझूदा दौर के हिसाब से बदलना चाहिए क्योंकि पुरानी चीजहें बदलकर नई चीजह आती है उसने कहा ये माएक जब पुराना हो जाता है तो नई माइक आता है पुरानी कुर्सियां जब पुरानी हो जाती है तो नई कुर्सियां आती है टेबल जब पुरानी हो जाती है तो नई टेबल आती है हर पुरानी चीज को घर से हटा कर नई चीज को लाया जाता है लहाज़ा इसलाम भी 14 साल पुराना हो गया क्रिशिन भी पाँच हजार साल पुराना हो गया यहुजित भी बहुत जब पुरानी हो गई इसमें ऐसी ऐसी तक्रीव की अब मैं सोचने लगा कि इसको क्या जवाब दूँ क्योंकि मेरी तक्रीव तो बात भी होना थी दमाग बनाया कुछ ठूडा अब इतनी अरजेंट वहीं बैटे बैटे कहां से दिमाग बनाओ अब जूटे तो मार गई बैरल लास्ट में जब हमें बोलने का टाइम मिला तो दस मिनट का टाइम हमारे लिए भी था तो मैंने कहा पच्चों को मशवरा दिया कि अल्ला ताला आपको पढ़ाए लिखाए जिस मकसद के लिए आप आए हैं आपको काम्याबी दे बोलके इल्म के उपर बोलके फिर हम इस टॉपिक पे आगए कि अभी हमारी एक बहन आई थी हमारी सिस्टर थी उसने तो धर्म ही को बदलने की बात कह दिया मैंने का धर्म हमेशा इंसान को बदलते हैं और धर्म ना हो तो हम इंसान न रहें धर्म हमें इंसानियत से लाते हैं वो कोई भी धर्म हो जिस धर्म के अंदर इंसानियत नहीं है वो धर्म नहीं रहता है मैंने का कि एक बात हमारी सिस्टर में बहुत अच्छी कही है कि पुरानी चीजें बदल कर नई चीजें आती है इसलिए इसलाम को भी जो 14 साल पुराना हो चुका है उसको भी अब बदल कर नए सिस्टम पर लागू करना चाहिए वो क्या है बलापकार रेप करने वाले को सजा दो संसार कर दो पत्थमों से मार मार के चोर के हाथ काड़ डालो यह कोई सजा है हाथ काड़ने के बाद वो आदमी समाज के लिए बोज़ बन जाएगा फिर कमाने के लायक नहीं रहेगा हम झाएं, यह बाते आपने कही हैं, लेकिन मेरी सिस्टर, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह दुनियावी चीज़ें बदली जा सकती हैं, क्दृती चीज़ें नहीं बदली जा सकती हैं एक एक साल दे देजिए हमारी वो सिस्टर ऐसी बैठी थी सामने हमारी ये मेरी सिस्टर एक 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 साल देने हमें कि कोई भी पुरानी चीज जो कुद्रती तोर पर पुरानी हो आज उसको बदल कर नया किया जा सकता हो मैंने का मैडम सूरज जब से निकलना शुरू हुआ है पहले दिन से आज तक एस से निकलता है और वैस्ट में छिपता है पूरप से निकलता है और पश्चिम में डूपता है ये तो इसलाम से भी जादा पुराना हो चुका है अब आपके हिसाफ से इस नियम में चैंजिंग आनी चाहिए अब सूरज को पश्चिम से निकल कर पूरब में डूबना चाहिए हमने का मैडम हमने हमेशा ये देखा है आम के पैर में आम अंगूर की बेल में अंगूर तर्बूस के बीच से तर्बूस पैदा होता है ये सिस्टम भी बहुत पुराना हो चुका है अब गॉर्मेंट से कहिए कि आम से अमरूद और अमरूद से अंगूर और अंगूर से खजूर और खजूर से तर्बूस पैदा हो ये सिस्टम बहुत पुराना हो चुका है हमने का सिस्टर हमने शुरू से ये देखा है गाये बचला देती है भैस भी बचला देती है और मुर्गी अंडा देती है कबूतरी अंडा देती है हमने का यह सिस्टम भी बहुत पुराना हो चुका है अब कबूत्रि को बच्चा मुरगे को बच्चा भैस और गाए और पग्री को अंडा रहना शुरू कर देना चाहिए क्योंकि अब पुराने सिस्टम को चैंच होना चाहिए चेंजिंग लानी चाहिए हमने का सिस्टर हमने ये देखा है कि मा के पेर से पहले बच्चा पैदा होता है फिर धीरे धीरे जवान होता है लास्ट के बुढ़ा होता हो फिर मर जाता है ये नियम ये सिस्टम भी बहुत पुराना हो चुका है अब बच्चे को पैदा करने के बाद फिर उसको खिला पिला कर अकारा बीस साल लगाते हैं उसको बड़ा करने में अब ये सिस्टम बदलना चाहिए अब आटोमेटिक वो डियम होने चाहिए कि अब इतनी मेहनद ना करना पड़े पालने पोस्टने में अब जवान ही को पैदा होना चाहिए और फिर बच्चा होके धीरे धीरे मरना चाहिए अब मा के पेड़ से पहले बूरा पैदा हो फिर जवान हो फिर बच्चा होके मरे ये सिस्टम बहुत पुराना हो चुका है अब चैंज करवाईए अब वो हमें घूर के देख रही है मैंने का इस तरह घूर के मत देखो हम लोग तो मौलवी है कमजोर दिल के बैसी मर जाएं ऐसे घूर के मत देखो सिस्टर मैं बार बार बोल रहा हूं सिस्टर इस नियम को आप बदलना चाहिए अच्छा छोड़िये सिस्टर इस सारे नियम को आप नहीं बदल सकती है क्योंकि ये आपके बसकी बात नहीं है चलिए अपने टीचर से कहिए चलिए अपने टीचर से कहिए सिस्टर बताईए टू पिलस टू कितना होता है आप बताईए उसी से मैंने पूछा कोले चली बुनियाद परी हुई है और आज तक यही प्राया जाता रहा है मैं कहना चाहता हूँ कि यह नियम भी पुराना हो चुका है मैथमेटिक्स के इन उसूलों को बदलना चाहिए अब दो दो तीन और तीन तीन पाँच होना चाहिए क्योंकि दो दो चार और चार चार आठ यह नियम भी बहुत पुराना हो चुका है आप एक छोटे से नियम अपने स्कूल और टॉलिज के इस नियम को नहीं बदल सकती है चलिए आप इसलाम को बदलने की बाप करने के लिए चलिए आप मजब को बदलने की बाप करने के लिए हमने का सोच बदलिए आप हमसे कह रही हैं आप लोग सोच बदलिए Allah की तरफसे नाजिल किया हुवा दीन है इसलिये ये भी नहीं बदला जा सकताए इंसानों की बिनाई हुई चीजें, बदली जा सकती है लेकिन Allah sites अभारण पॉप्वत्छा की तरफसे नाजिल की उईपी चीज़ नहीं बदली जा सकती है तो सोच बदल पली जिन कपड़ों को आप फैशन कहते हो ना अल्ला की नभी ने उस कपड़ने को क्या दहाय सुनिए निसाउन कासियात अरियात निसाउन कासियात अरियात अरियात माहिलात वमुमीलात कयामत से पहले तुम एक जमाना देखोगे तुम इस दुन्या में ये मंज़र देखोगे और दिफि में नदराएंगी लड़कीया तुमें नदराएंगी कासियात अर निस न कहने को कपड़े पहने हुए होगے बराए नाम उनके जिसम पर कपड़े होंगे कहने के लिए तो वो कुछ न कुछ पहने होंगी आरिया तुन लेकिन कपड़ा पहनने की बावजूद वो नंगी होंगी कपड़ा पहनने की बावजूद वो बरहना होंगी वो कपड़े वो पहने हुए होंगी वो कहलवाने को कपड़े पहने होंगी लेकिन हकीकत में वो कपड़े नहीं होंगे कपड़ा पेहने के पावजूद वो नंगी कहला ही जाएंगी जिसको हम फैशन कह रहे हैं मुहम्मद रसुल्ला उस फैशन को नंगा पन उरियां दियूद कह रहे हैं कि वो बसाहिर तो कपड़ा पेहने हुए होगे लेकिन कपड़ा नहीं होगा वो नंगी होंगे बहना होंगे माईला तुम वममीला कितना मेकप करके निकलेंगे कितना क्रीम पोडर पर्फियूम लगाकर वो घरों से बाहर जाएंगे कि उनको देते ही लड़कों के दिल फिसलने लगेंगे उनकी तरफ माईल होने लगेंगे और वो भी लड़कों की तरफ छुकने लगेंगे यानि इश्को मौशिका होगा यानि ये चीज आम हो जाएगे लड़के उनकी तरफ परेंगे और वो लड़कों की तरफ लड़के उनकी तरफ छुकेंगे वो लड़कों की तरफ जब ये जमाना तुम अपनी आँखों से देख लो जब ये फैशन डेवल कपड़े जब तुम अपनी आँखों से देख लो जब ये चीज ये इसकाइट ये पेलर ये लेगी कि ये सारे कपड़े जब पहन कर लड़किया घर से बाहर निकलने लगें जबागें जबान पे दिया घर से बाहर निकलने लगें दस साल से बड़ी लड़की जवान मानी जाएगी दस साल से बड़ी लड़की बालत मानी जाएगी दस साल से बड़ी लड़की की उपर परदा, नकाब, हिजाब, शाधर ये सब चीज़ें जरूरी हो जाएगी दस साल से नीचे तो चलेगा लेकिन दस साल के पार कुछ जाईश नहीं है इसलाम के हकां दस साल के ओूँ पर लागू होने लगते हैं फरमाया जब तुम्हारा बेटा साथ साल कहो तो नमास कहो तो कभी पढ़ेगा कभी छोड़ेगा जब 10 साल का हो और नमाज न पढ़े तो मार मार के ले जाओ फीटो यानि 10 साल के बादत अबादत नमाज और रोज़त ये सब उसके उपर फर्द हो जागा है तो लड़कियों पर 10 साल के बादत परदा भी फर्द हो जाएगा इसलिए फर्माया कि सुनो ये सारे चीज़ें तुम्हारी उपर जरूरी है लेकिन जब ये लड़किया ऐसे कपले पहन कर निकलने लगे फैशन करके निकलने लगे लाया दुखुलनल जन्नत वलाया जिदन नरीहा ऐसी ओड़ों को कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा लाया दुखुलना भी पढ़ा कुछ लोगों ने वो जन्नत में नहीं जाएंगी और अक्सर ने पढ़ा लाया दुखुलनल जन्नत हर्गिस जन्नत में दाखिल नहीं होंगे हर गिस का मतलब होंगी ही नहीं नहीं जाएंगी जन्नत में और जन्नत तो बहुत दूर की बात है जन्नत बहुत दूर की बात है वला यदिदन नरीहा जन्नत की खुश्बू भी नहीं मिलेगी जन्नत की खुश्बू जन्नत के गेट के बाहर एक घोड़ा खड़ा करो और उस घोड़े पर बैट जाओ और उस घोड़े पर बैट कर सफर करो दोड़ाओ सतर साल तक तक continue दिगेर रुके हुए दिगेर खाए पिये सतर साल तक तक उसको दोड़ाते रहो सतर साल के बाद वो जहां पहुँचे गा 70 साल के बाद वो जहां पहुँचेगा जन्नत की खुश्बू वहां तक आ रही होगी अब अल्ला के नभी कहते है कि ऐसी और पे जन्नत की खुश्बू भी नहीं पाएंगी यानि उनको जन्नत से इतना दूर कर दिया जाएगा कि उनके और उनके जन्नत के जाने में जन्नत के दर्मियान सप्तर साल का फास्ला होगा सिर्फ सुनाई रहें आमल तो होना नहीं है कल सुबा हमारी बच्चियां पहनेंगी वही जो पहनती आई है हमारी औरते कपड़े वही पहनेंगी जो पहनती आई है उनमें चेंजिंग नहीं हो